जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि बीपीएससी टीआरई थर्ड का फॉर्म सबमिट करने का अंतिम तिथि बिना विलंब शुल्क दिए आज है, यानी कि 23 फरवरी 2024। और यदि आप अपना फॉर्म विलंब शुल्क के साथ जो है वो सबमिट करते हैं तो उसके लिए बीपीएससी की तरफ से आपका टीआरई थर्ड का अंतिम तिथि आपका 25 फरवरी 2024 जो है आपका दिया गया है। देखिए, इस वीडियो के माध्यम से यहाँ पर जो आपके पेमेंट इशू है उसको लेकर यहाँ पर बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे शिक्षकों का आपके पेमेंट को लेकर यहाँ पर आपका समस्या है। देखिए, इस समस्या में आपका दो तरीके का जो है वो समस्या है। एक तो पहला उन शिक्षकों का समस्या है जो आप लोग अपना जो पेमेंट है उसे आप यहाँ पर कर दिए हैं और आपका जो अकाउंट है उस अकाउंट से भी आपका यहाँ पर पैसा जो है आपका कट गया है, लेकिन अभी तक जो आपका पोर्टल है यानी जो आपका टीआरई थर्ड का फॉर्म है वो आपका यहाँ पर फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं हुआ है। जैसे आप अपना पोर्टल लॉगिन करें तो उसमें आपका फिर से जो आपका पेमेंट वाला ऑप्शन है वो आपका एक्टिव है, यानी फिर से आपको पेमेंट करने को लेकर आपका बोला है। तो इस तरीके का आपका समस्या है, तो कैसे इस समस्या का समाधान होगा उसको लेकर बात करेंगे। और दूसरा यहाँ पर आपके पेमेंट उन शिक्षकों को लेकर कि जिनका यहाँ पर पेमेंट ही नहीं हो पा रहा है, यानी जैसे आप पेमेंट करने को लेकर आगे अपना पोर्टल जो है बढ़ा रहे हैं तो या तो आपका एरर लिख दे रहा है या फिर जो आपका पैसा वगैरह है वो आपका यहाँ पर कट ही नहीं पा रहा है। तो किस तरीके से आप यहाँ पर पेमेंट करेंगे इसको लेकर भी बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो जिन शिक्षकों का पेमेंट होने के बाद भी आप लोग का फिर से पेमेंट करने को लेकर बोला है तो उनको लेकर बात करेंगे। देखिए, यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आपका पोर्टल है, पहली बात यहाँ पर आप गूगल पे जो है आप यहाँ पर मत खोलेगा, बल्कि जो आपके क्रोम ब्राउजर है उससे आप यहाँ पर अपना पोर्टल जो है ओपन करेगा। ओपन आप यहाँ पर करेंगे तो जैसे आप यहाँ पर क्रोम वगैरह पे आप सर्च करते हैं तो उसके जस्ट आप यहाँ पर कोने में देखेंगे तो आपको इस तरीके से थ्री डॉट्स आपको यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेगा। ये जो आपके थ्री डॉट्स हैं इस पर आप यहाँ पर क्लिक करेगा। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो आपका पोर्टल है कुछ इस तरीके से जो है आपका पोर्टल यहाँ पर ओपन जो है आपका हो जाएगा। हो सकता है कि आपका मोबाइल कुछ और होते, यहाँ पर कुछ आपके एक और यहाँ पर ऐड रहेंगे, लेकिन आप अपने मोबाइल में देखेंगे तो जो आपका हिस्ट्री वाला कॉलम है ये आपका रहेगा ही। तो ये जो आपका हिस्ट्री वाला कॉलम है इस पर आप यहाँ पर क्लिक करेगा और फिर फिर इस पर आप क्लिक करेंगे तो जो चीज़ आप यहाँ पर अपने गूगल या फिर अपने क्रोम वगैरह पे आप यहाँ पर सर्च करते रहते हैं वो सभी चीज़ आपको यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में तो आपका पूरा डिटेल यहाँ पर रहेगा कि आप यहाँ पर क्रोम पे क्या-क्या जो है वो सर्च किए। तो इसमें आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जिस डेट को और जॉन जॉन जिस लिंक से आप यहाँ पर क्या है कि आप अपना पेमेंट जो है किए थे, क्योंकि आप पेमेंट किए थे बीपीएससी के पोर्टल से आप यहाँ पर लॉगिन किए थे और लॉगिन करने के बाद आप स्टेप वाइज जाते जाते जो आपका पेमेंट वाला ऑप्शन था उस पर आप यहाँ पर किए होंगे, तो वो जो आपका लिंक होगा उस लिंक पे आप यहाँ पर क्लिक जो है करेगा और क्लिक करने के बाद आप रिफ्रेश करिएगा। आप सोचेंगे रिफ्रेश कैसे करेंगे, तो जैसे मान लीजिए ये आपका गूगल, ये जो आपका क्रोम है ये आपका ऊपर का वेबसाइट है और जैसे आप यहाँ पर जो आपका लिंक है उसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पर जो भी आपका यहाँ पर ब्राउजर वगैरह आपके डाटा दिए रहते हैं वो आपका यहाँ पर आता है, उस पर आप यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो फिर आपका यहाँ पर सर्च करने का बार जो है आपका दिया रहता है। जैसे आप यहाँ पर इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर बार बार आप ट्राई करेगा और इस तरीके से आप यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर जो आपका पेमेंट एरर हो या फिर आपके अकाउंट से कटने के बाद भी आपका फिर से आपका पेमेंट पेमेंट का ऑप्शन जो है आपका ओपन है, तो यहाँ से जो आपका पेमेंट है वो आपका यहाँ पर सक्सेसफुल जो है आपका हो जाएगा। तो इस तरीके से हिस्ट्री वाले कॉलम में आप जाएगा और यहाँ पर जो आपका पेमेंट का लिंक होगा, जिस लिंक से आपने पेमेंट अपना कटवाया और उस लिंक को आप यहाँ पर रिफ्रेश करेगा तो यहाँ से आपका पेमेंट सक्सेसफुल जो है आपका हो जाएगा। देखिए इस तरीके से समस्या आपका टी आर ई टू में हुआ था, बहुत सारे शिक्षकों का एक बार छोड़िए दो दो तीन तीन बार उनके तरफ से पेमेंट कटवा दिया गया और उनके अकाउंट से पैसा कट जा रहा था। उसके बाद भी जो पोर्टल था उस पोर्टल पर आपका जो लॉगिन करने के बाद फिर से आपका पेमेंट करने को लेकर बोला था। तो इस तरीके से जब टी आर ई टू में ये आपका दिमाग लगाया गया और इस तरीके से किया गया तो सभी शिक्षकों का जो पेमेंट था वो यहाँ पर उनका एक पेमेंट जो है आपका सक्सेसफुल हो गया और फिर उसके बाद वो पोर्टल अपना लॉगिन करे तो जो फाइनल प्रिंट है उसे वो लोग जो है वो डाउनलोड कर सके। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ट्राई जो है करेगा, ये आपके पास बेस्ट ऑप्शन है। और ये जो आपका पेमेंट इस तरीके से कटने के बाद भी आपका फिर से पेमेंट करने को लेकर यहाँ पर आपका बोला है तो इससे यहाँ पर आपका पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, पहला। और दूसरा आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यदि मान लीजिए इसके बाद भी आपका नहीं होता है तो आप अपना पोर्टल जो है वो लॉगिन करेगा और लॉगिन करने के बाद जो आपका पेमेंट वाला ऑप्शन है, मतलब जो आपका पेमेंट करने को लेकर बोल रहा है, तो पेमेंट करने वाले पे क्लिक करेगा और पूरा स्टेप आप बढ़ेगा। मतलब आपको यहाँ पर पेमेंट नहीं कटवाना है बल्कि आपको पूरा स्टेप बढ़ना है। और जहाँ पर आपके पेमेंट के ऑप्शन को लेकर आपका दिया रहता है कि आप इस माध्यम से अपना पेमेंट जो है इस मेथड से आप किस मेथड मेथड से आप अपना पेमेंट करना चाहते हैं, तो वहाँ से फिर आप वापस जो है आ जाएगा। यदि वापस आता है तो अच्छी बात है, यदि वापस नहीं आता है तो आप पोर्टल को कट कट कर दीजिएगा और फिर कर, कट करने के बाद फिर से आप अपना पोर्टल जो है वो लॉगिन करेगा। इस तरीके से आप जो है वो ट्राई करेगा, हो सकता है कि ऐसे भी आपका जो पेमेंट है वो आपका यहाँ पर जो है वो सक्सेसफुल हो जाए। और यदि मान लीजिए ऐसे भी आपका नहीं होता है तो आप यहाँ पर कोशिश करेगा कि यदि आप जो अपना पेमेंट है मोबाइल वगैरह से कटवाए हों या फिर मान लीजिए आप लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर वगैरह से कटवाए हों तो आप दूसरे पोर्टल में आप अपना जो डिटेल होगा उसे आप यहाँ पर जो आपका पोर्टल होगा उसे आप यहाँ पर जो है लॉगिन करेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ट्राई, देखिए आपका यहाँ पर दस बीस रुपये का मैटर नहीं है बल्कि यहाँ पर अच्छा खासा आप लोग का यहाँ पर पेमेंट जो है आपका यहाँ पर लग चुका है। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से ट्राई करेंगे तो हो सकता है कि यहाँ पर जो आपका पेमेंट है वो आपका यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाए और यहाँ पर आप लोग का जो डबल पेमेंट आप लोग यहाँ पर करने वाले थे तो वहाँ पर यहाँ पर आप लोग का अच्छा खासा पैसा जो है बचत किया जा सके। तो आप यहाँ पर इस तरीके से कर सकते हैं। बाकी जो आप हमने आपको पहले बताया जो आपका हिस्ट्री वाला कॉलम है, यहाँ पर जो आपका पेमेंट का लिंक होगा उसे आप यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो ये आपके पास यहाँ पर ज़्यादा संभावना है, क्योंकि टी आर ई टू में इस तरीके का समस्या था और उन सभी शिक्षकों का पेमेंट सक्सेसफुल आपका हुआ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर कोशिश कर सकते हैं। और फिर इसके बाद यहाँ पर क्या कि यदि मान लीजिए इसके बाद भी जो आप लोग का यहाँ पर पेमेंट वगैरह है वो आपका पेमेंट सक्सेसफुल नहीं होता है और यहाँ पर आपका बिना विलंब शुल्क दिए आज ही आप लोग यहाँ पर पेमेंट करने का अंतिम तिथि है, तो अब यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं कि देर शाम तक आपका जो पेमेंट होगा उसे आप यहाँ पर जो है कटवा सकते हैं, क्योंकि बिना पेमेंट कटवाए आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। आपको लगता है कि हम यहाँ पर अपना पेमेंट जो है कटवा दिए हैं और आप लोग का फिर से पेमेंट करने का ऑप्शन आपका आ रहा है और आप बोल रहे हैं कि नहीं हमारे अकाउंट से पैसा कट गया तो वो तो आपका सक्सेसफुल हो जाएगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। जो आपका पोर्टल है उस पर आपका अपडेट नहीं हुआ और पेमेंट जो आप लॉगिन करें उसके बाद भी आपका फिर से पेमेंट करने का ऑप्शन आपका आ रहा है, तो इसका मतलब साफ है कि भले ही आपके अकाउंट से पैसा कटा है बीपीएससी वाले नहीं मानेंगे, क्योंकि उनके पास ये जो आपका पैसा है वो पैसा वो नहीं गया है।
तो इसलिए आप यहाँ पर ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि यदि आप ऐसे ही अपना जो प्रोफाइल होगा उसे आप यहाँ पर छोड़ देंगे तो जो आपका फॉर्म होगा वो आपका फॉर्म जो है पेमेंट मतलब फाइनल आपका नहीं माना जाएगा और निश्चित तौर पे बाद में वो आपका जो फॉर्म होगा वो आपका यहाँ पर रिजेक्ट जो है आपका हो जाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यदि आपका सक्सेसफुल नहीं होता है पेमेंट तो शाम तक फिर से जो है आपको यहाँ पर पेमेंट जो है करना होगा, क्योंकि उसके अलावा कोई अन्य आपके पास रास्ते जो है वो नहीं है। एक चीज़ यहाँ पर और एक चीज़ जो है आप यहाँ पर कर सकते हैं, यदि मान लीजिए जो जिस अकाउंट से आप अपना पेमेंट वगैरह आप यहाँ पर कटवाए हैं और वो जो आपका ब्रांच है यानी जो भी आपका बैंक है आपके घर के अगल बगल या फिर आपके नज़दीक है, तो जो आपका बैंक होगा वहाँ पर आप जो है वो जा सकते हैं और जो आपके मैनेजर होंगे उनसे आप यहाँ पर रिक्वेस्ट जो है कर सकते हैं कि आज ही आपका फॉर्म सबमिट करने का अंतिम तिथि है, इस तरीके से हमने पेमेंट हमने अपना पेमेंट जो है कटवाया और जो आपका पेमेंट आपका कटा होगा और आपके अकाउंट से पैसा कटा है तो उसमें आपके ट्रांजेक्शन डिटेल भी जो है आपके दिए रहते हैं। तो जो आपके बैंक मैनेजर होते हैं वो आपके ट्रांजेक्शन डिटेल से जो है वो पता कर सकते हैं कि जो आपका पेमेंट है कहाँ पर आपका पेंडिंग है या फिर किस तरीके से आपका यहाँ पर पेमेंट को लेकर आपका समस्या है। तो बैंक मैनेजर के तरफ से यदि मान लीजिए कोई उस तरीके का आपके बैंक से आपका कोई दिक्कत वगैरह है तो हो सकता है कि बैंक मैनेजर से भी कोई उस तरीके का मतलब कुछ करने के बाद आपका यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो जाए, तो यहाँ से भी आपका पेमेंट जो है आपका सक्सेसफुल आपका हो जाएगा। या फिर नहीं भी होता है तो उनके तरफ से क्लियर बता दिया जाएगा कि जो आप लोग का पेमेंट है कहाँ पर किस तरीके से आपका फंसा है, ताकि उस रास्ते को आप यहाँ पर हो सकता है कि अपनाएं तो यहाँ पर जो आपका पेमेंट है वो आपका यहाँ पर जो है वो सक्सेसफुल हो जाए। देखिए आप लोग कॉन्टैक्ट को लेकर सोचेंगे कि क्या हम बीपीएससी के पास कॉन्टैक्ट करेंगे तो इस समस्या का समाधान हो जाएगा। तो देखिए बीपीएससी के पास आप कॉन्टैक्ट करके ट्राई जो है कर लीजिएगा, क्योंकि वो लोग फ़ोन रिसीव नहीं करेंगे कि बहुत ज़्यादा व्यस्त होते हैं, और यदि फ़ोन भी रिसीव करेंगे तो वो बस यही बोलेंगे कि जो आपके बैंक होंगे वहाँ से आप लोग का दिक्कत है और आप लोग अपने बैंक में जो है कॉन्टैक्ट करिए। तो आप यहाँ पर जो आपका बैंक होगा उससे आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और यदि मान लीजिए आप यहाँ पर दोबारा आप पेमेंट कर देते हैं, आपको लगता है कि नहीं यहाँ पर किसी भी तरीके से आपकी समस्या का समाधान यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, तो आप यहाँ पर दोबारा पेमेंट जो है कटवा दीजिएगा। हो सकता है कि दोबारा पेमेंट आप यहाँ पर कटवाएं और हो सकता है कि आप मैक्सिमम आपका ऐसा होता है कि दो, दो दोबारा जो लोग यहाँ पर पेमेंट कटवाते हैं या फिर जिनका दोबारा भी फंस जाता है तो वो दोबारा पेमेंट कटवाते हैं तो उनका यहाँ पर पेमेंट जो है आपका सक्सेसफुल हो जाता है। तो यदि मान लीजिए आप यहाँ पर एक से ज़्यादा बार पेमेंट कटवाने के बाद आपका सक्सेसफुल हो गया, तो जो आप लोग का पहला वाला पेमेंट कटा होगा जो कि आपका पैसा आपके अकाउंट से कटा, लेकिन वो आपका यहाँ पर जो आपका पोर्टल है या फिर जो आपका बीपीएससी का फॉर्म है उसमें आपका अपडेट नहीं हुआ, तो आप यहाँ पर बैंक में जो है वो जाइएगा, क्योंकि जो आप लोग का पहला वाला पैसा होगा या फिर दूसरा वाला पैसा होगा जो आपका पैसा अपडेट नहीं हुआ है तो उसके यहाँ पर रिफंड को लेकर, उसके साथ ही जैसे मान लीजिए आपका जो भी बैंक है आप गूगल वगैरह पे सर्च कर लीजिएगा टोल फ्री नंबर को लेकर, तो टोल फ्री नंबर के माध्यम से भी आप अपना कंप्लेन के माध्यम से आप अपनी बात जो है वो रख सकते हैं कि इस तरीके से हमारा पैसा कटा, उसके बाद भी हमारा यहाँ पर पैसा जो है कहाँ है किस तरीके से है, उस पेमेंट को यहाँ पर रिफंड जो है आपका किया जाए। तो टोल फ्री नंबर से आप यहाँ पर कंप्लेन जो है कर दीजिएगा और उसके साथ ही आप यहाँ पर मेल भी जो है वो कर दीजिएगा। मेल का मतलब बीपीएससी को मेल नहीं करना है यहाँ पर, बल्कि जो भी आपके बैंक होंगे बैंक का भी एक आपका मेल के माध्यम से आप लोग यहाँ पर कंप्लेन आपका किया जाता है, तो यहाँ से भी आप कंप्लेन वगैरह जो है कर लीजिएगा और स्क्रीन शॉट जो आपको आपका होगा उसे भी आप सबमिट कर दीजिएगा और उसके अलावा जो आपके ट्रांजेक्शन आईडी वगैरह रहेंगे वो आप यहाँ पर मेल में जो है मेंशन कर दीजिएगा, ताकि जो आप लोग का पहले का पैसा कटा है वो आपका यहाँ पर पैसा लगभग दस दिन आपका लगेगा, दस दिन बारह दिन यहाँ पर सप्ताह भर का समय लगता है ताकि यहाँ पर जो आप लोग आप लोग का पैसा है वो आपका यहाँ पर रिफंड जो है आपका हो जाए। तो ये उन शिक्षकों के लिए है जिनका पेमेंट कटने के बाद भी फिर से आपका दोबारा यहाँ पर पेमेंट का जो आपका ऑप्शन आ रहा है वो आपका यहाँ पर ऑप्शन यदि इस तरीके से आ रहा है तो आप यहाँ पर इस तरीके से ट्राई करेंगे तो हो सकता है कि आपके समस्या का समाधान भी हो जाए और आप लोग का पैसा है वो भी यहाँ पर आपका रिफंड हो जाए और उसके अलावा जो आपका यहाँ पर फॉर्म है वो भी यहाँ पर फॉर्म आपका फाइनल जो है वो सबमिट हो जाए। अब फिर यहाँ पर दूसरा बात कर लेते हैं जिनका यहाँ पर पेमेंट ही आप लोग यहाँ पर जो है वो नहीं हो रहा है। तो यदि मान लीजिए यहाँ पर जिन शिक्षकों का यहाँ पर पेमेंट आपका नहीं हो रहा है, यानी अभी तक एक भी बार आप लोग का यहाँ पर पेमेंट नहीं कटा, तो आप यहाँ पर कोशिश करेगा कि पहली बात तो आप यहाँ पर गूगल से अपना फॉर्म जो है वो सबमिट कर रहे हैं या फिर पेमेंट कटवा रहे हैं तो गूगल से आप यहाँ पर मत करिएगा, बल्कि जो आपके यहाँ पर क्रोम ब्राउजर है, क्रोम ब्राउजर को आप यहाँ पर ओपन करेगा और ओपन करने के साथ साथ ही आप यहाँ पर कोशिश करेगा कि आपका जो ए, ए, मतलब यहाँ पर जो आपका पेमेंट वाला ऑप्शन है या फिर जो आप यहाँ पर पोर्टल लॉगिन करने जा रहे हैं तो आप अपने जो आपका यहाँ पर जो सर्च बार होगा, जैसे आप यहाँ पर थ्री डॉट्स आप यहाँ पर कोने में आप यहाँ पर देखेंगे तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से जो आपका आप यहाँ पर देखेंगे न्यू इन कॉग्निटिव इस इस तरीके का आपका टैब जो है वो देखने को मिलेगा। आपके मोबाइल में भी हो सकता है, हो सकता है कि आपका यहाँ पर तीसरे कॉलम में या फिर चौथे कॉलम में, लेकिन आपका यहाँ पर जो आपका न्यू इन कॉग्निटिव आपका टैब है, इस टैब पे आप यहाँ पर क्लिक करेगा। फिर उसके बाद जो आपका बीपीएससी का पोर्टल होगा उसे आप यहाँ पर जो है लॉगिन करेगा, क्योंकि इससे आप यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर जो आपका पेमेंट है वो आपका यहाँ पर पेमेंट आसानी से हो जाएगा, यानी आपका यहाँ पर पेमेंट वगैरह में कोई फंसने वगैरह का जो है आपका लफड़ा नहीं होगा। और उसके साथ ही आप यहाँ पर कोशिश करेगा कि जो आपके यहाँ पर डाटा है उसे आप यहाँ पर जो है क्लियर कर लीजिएगा, ताकि यहाँ पर डाटा भी आपके काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा आपके यहाँ पर रहते हैं तो उससे भी यहाँ पर जो है आपका दिक्कत होता है। तो आप यहाँ पर क्लियर डाटा करने के साथ यहाँ पर जो आपके न्यू इन कॉग्निटिव टैब हैं इस पर आप क्लिक करके फिर अपना पोर्टल लॉगिन करके फिर आप लॉगिन करेंगे तो जो आपका पेमेंट वाला ऑप्शन है वो आपका आएगा और फिर उसके बाद आप अपना पेमेंट जो है कर दीजिएगा। देखिए पेमेंट करने जा रहे हैं तो आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यदि आप यहाँ पर नेट बैंकिंग के माध्यम से आप अपना पेमेंट करें तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि नेट बैंकिंग से आपका जो पेमेंट होगा वो आपका यहाँ पर फंसेगा नहीं। तो पहली यहाँ पर प्राथमिकता दीजिएगा नेट बैंकिंग को लेकर। यदि मान लीजिए आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो जो भी अन्य आपके माध्यम है, डेबिट कार्ड हो या फिर फ़ोन पे वगैरह, यूपीआई वगैरह, तो उससे आप यहाँ पर पेमेंट जो है कर सकते हैं। बाकी पहली प्राथमिकता आपके नेट बैंकिंग की होनी चाहिए, क्योंकि नेट बैंकिंग से आपका कोई इस तरीके का जो पेमेंट है वो आपका यहाँ पर फंसने वाला मामला नहीं होगा। और यदि मान लीजिए आप यहाँ पर मोबाइल फ़ोन वगैरह से कर रहे हैं तो आप कोशिश करिएगा, यदि आपके पास लैपटॉप हो या फिर आपके पास कंप्यूटर वगैरह हो तो आप यहाँ पर उनसे पेमेंट करवाएंगे तो उनसे यहाँ पर थोड़ा सा फंसने का यहाँ पर कम आपका चांस रहता है। मोबाइल से मैक्सिमम रहता है कि आपका पेमेंट भी कट जाता है और आपके अकाउंट से पैसा भी कट जाता है और उसके बाद भी इस तरीके का आपका समस्या होता है। लेकिन ये जो आपके इन इन कॉग्निटिव टैब हैं, इससे आप ओपन करने के बाद आप अपना पेमेंट वगैरह कटवाएंगे तो यहाँ पर बहुत मुश्किल है कि आपका कोई इस तरीके का समस्या हो और इसमें आप अपना आसानी से जो आपका फॉर्म वगैरह भी रहेगा उसे आप यहाँ पर फाइनल भी सबमिट जो है कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर करिएगा। अब यहाँ पर देखिए आप कोशिश ही कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप तो खुद ही यहाँ पर आपके अपने हाथ में तो नहीं है कि आप लोग का जो पेमेंट कट गया उसे आप यहाँ पर रिफंड भी जो है वो कर सकें, लेकिन आपके अनुसार जो भी यहाँ पर आपका कोशिश वगैरह है आप यहाँ पर जो है कर सकते हैं। और इस तरीके से आप यहाँ पर करेंगे, क्योंकि देखिए आपका फॉर्म सबमिट करने का अंतिम तिथि भी आपका अभी बच, मतलब अंतिम तिथि आज ही है आपका बिना विलंब शुल्क दिए। और यदि मान लीजिए आपके पास लगभग सप्ताह भर का या फिर 10 दिन 12 दिन का आपके पास समय होता तो फिर आप यहाँ पर इंतजार भी कर सकते थे और या आप यहाँ पर कुछ अन्य माध्यम से आप ट्राई भी कर सकते थे और यहाँ पर बीपीएससी को कांटेक्ट भी कर सकते थे, मेल भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर आपके पास समय ही नहीं बचा है। तो इसलिए जो भी करिएगा आज शाम तक आप यहाँ पर हर एक चीज़ करने के बाद आप यहाँ पर यदि आप लोग का सक्सेसफुल हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। बाकी यदि आप लोग का पेमेंट फंसने के बाद भी उसी तरीके से आपका पेमेंट वगैरह पेंडिंग वगैरह है तो फिर आप यहाँ पर दोबारा ही पेमेंट कर सकते हैं, क्योंकि दोबारा पेमेंट करने के अलावा आपके पास यहाँ पर कोई जो है वो रास्ता नहीं होगा। और दोबारा आप पेमेंट करेंगे तो जो हमने आपको पहले बताया पेमेंट रिफंड करने को लेकर, क्योंकि टीआरई फर्स्ट में बहुत सारे शिक्षकों का पेमेंट रिफंड नहीं हुआ था, क्योंकि वो लोग कुछ किए ही नहीं थे और आप लोग को लगता है कि हम यहाँ पर कुछ भी नहीं करेंगे और हमारे यहाँ पर पेमेंट भी आपका रिफंड हो जाए, तो ऐसा आपका यहाँ पर बहुत मुश्किल है कि आपका यहाँ पर पेमेंट ऑटोमेटिक जो है आपका रिफंड हो। तो आप यहाँ पर कंप्लेन वगैरह करेंगे तो उससे यहाँ पर चांस है और मैक्सिमम चांस ही है कि आप लोग का जो पेमेंट है वो आपका यहाँ पर रिफंड जो है आपका हो जाएगा, क्योंकि टीआरई फर्स्ट में शिक्षकों का पेमेंट रिफंड नहीं हुआ था, लेकिन टीआरई टू में बहुत सारे शिक्षकों का पेमेंट भी रिफंड हुआ था और जिनका पेमेंट कटने के बाद भी आप लोग का मतलब ए, आप लोग का फिर से पोर्टल वगैरह आपका आ रहा था, तो ये जो आपका हिस्ट्री वाला कॉलम है इस पे पेमेंट वाले लिंक पे आप रिफ्रेश करने से यहाँ पर जो आपका पेमेंट था वो आपका यहाँ पर सक्सेसफुली जो है आपका हो गया था। तो ये आपके पेमेंट को इशू को लेकर है। बाकी अन्य आपके समस्या आ रहे होंगे टीआरई थर्ड के फॉर्म सबमिट करने को लेकर, तो जो भी आपका समस्या या फिर जो भी आप लोग का डाउट वगैरह है तो कमेंट में अपना जो है वो शेयर कर सकते हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी अन्य आपके अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन वगैरह होते हैं, आप, आप सभी लोग को पता होगा कि इस प्लेटफॉर्म हम right to education India जो है शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.